हेलो नमस्का दोस्तों स्वागत था आपके अपनी यूटूब चैनल एक जाम गूरू टिपसेंट्रिक्स पर दोस्तों आज विसी वीडियो में हम आपको बताएंगे लोको पाइलट और टेक्निशन के लिए कौन-कौन लोग फॉर्म भर सकते हैं और कौन-कौन लोग एरिज तो हम आपको पताएंगे आप दसवी पास है बारवी पास है आपके पास आईटी आई है बीटेक है डिप्लोमा है आप कौन-कौन सा पोस्ट फॉर्म भर सकते हैं कौन नहीं भर सकते ठीक है तो चलिए देखते हैं सबसे पहले सुरू करते हैं दोस्तों लोको पाइलट में डिटेकाल ये समयर चाहिए तेक्निकल डिह होना चाहिए अब आपके पता होने चाहिए टेकनिकल प्लोम के आते हैं अब इसके अंदर ऊते हैं वह ट्रेट आप हो सकते हैं नहीं तो सबसे पढ़े मां देख लिए लेते कान कोंसेicate के आप भर सकते जा सबसेदे आपको प्वास होना चाहिए याना है कि 10 भी पास होना चाहिए उसके बाद आपके पस आइटी आई का सड्रेट आइटके पास के साथ आइटी आइका कोर्स आपके पास होना चाहिए और वह भी आइटी आइक किसकी ट्रेड में होना चाहिए मैं आपको यह बता देता हूं क्लियर कर देता हूँ बहुत सारे डॉप्ट्स आपके हैं सारी आज इस वीडियो में आपके क्लियर हो जाएंगे ठीक है तो चलिए सबसे पहला हम बता रहेते हैं फीटर आइटिक आपका फीटर से हो इलेक्टरिशन से हो इंस्ट्रुमेंट मेकैनिक से हो मिल राइटिंग मे से अगर जो अपने किया है और आप दसवी पास है तो आप लोको पैलेट का फॉम भर सकते हैं दोस्तों ध्यान रखेगा यह मैं लोको पैलेट की बता रहा हूं टेक्नीशन के लिए नहीं बता रहा हूं ठीक है इन सब ट्रेडों को आप लिख लीजिएगा अगर जाओ से अटो भाल से और यह चीज के साथ एक चीज और होना चाहिए एई सीटी अब रूब कालेज होना चाहिए आपका जहां से अपने डिपलोमा किया वह ऐगा यहां इंस सब ट्रेडों से डिपलोमा या फिर आई टी आई किया है तो आप हमको भर सकते हैं लोको पाइलेट के ठीक यह दोस्तों और चीज बहुत है बीटक वाले भर सकते हैं कि यहां पर सबसे बड़ी बात है जी हां बीटक वाले भी भर सकते हैं तो यहां पर देख लिए लिखा है अब आते हैं आप टेक्निकल जो दूसरा पोस्ट था लोको पालेट के लावा टेक्निसियन वह भर सकता है थो दूसरा टेक्निसियन के लिए हम आपको बता देते हैं टेक्निसियन के आपको 10 पास होना चाहिए उसके बाद ITI, Diploma कुछ भी हो तो टेक्निसियन का फ़ाम भर सकते हैं लेकिन उसके अलावा अगर जो आपने नहीं ITI किया है, नहीं डिबलोमा किया है, तो उसके अलावा एक और चीज है, आप कर सकते हैं, अगर जो आप 12 पास हैं, 12 में आपके बारहवी में, 12 में आपके Math, Physics, Chemistry सब्जेक्ट हैं, बारहवी में आपके Math, Physics, Chemistry एक बार और सुन आप फार्म को भर सकते हैं, टेकनीशन के लिए, मैं आपके बारहवी में बताया है, पूरी समझ में आपके पूरा डिटेल आपको मिल गया होगा, और दोस्तों अगर जो इसके अलावा और कुछ जानकारी चाहिए, तो मुझे कॉमेंट करके जल्दी से जल्दी बताइए, तो दोस्तों अगर जो इस वीडियो आपको अच्छा लगा तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजे, तो थैंक्स पर वाचिंग, मिलते हैं एक खिडियो में, जय हिन, जय भारत!